हेलो एवरीवन, मैं हूं ASHWANI SHARMA और हम कर रहे हैं स्टील स्ट्रक्चर्स। तो देखिए भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। Two plates six M M thick are joined by fourteen M M diameter rivets. ठीक है, देखिए ये भी क्वेश्चन हमारा कुछ डिजाइनिंग के रिलेटेड ही होगा, डिजाइनिंग का नहीं है बट थोड़ा उससे रिलेटेड रहेगा। देखते हैं क्या है। तो दो प्लेट है छह एम एम की थिकनेस है जिनकी, वो हमारी ज्वाइन की गई है फोर्टीन एम एम के डायमीटर रिवेट से। ठीक है, इन्हें triple staggered riveted lap joint, तो बेसिकली लैप जॉइंट है हमारा, हमारा दिया हुआ है शोन इन फिगर, जैसे हमें यहाँ पे दिखाया हुआ है। तो ये जॉइंट है हमारा triple riveted stagger, triple staggered पीछे बेसिकली स्टैगर्ड रिवेटिंग की हुई है हमने, तो ट्रिपल स्टैगर्ड रिवेटिंग है और लैप जॉइंट है हमारा यहाँ पे। ठीक है, in what way will the joint fail if allowable tensile stress for the plate is. हमें ये पूछा हुआ है कि हमें ये बताइए कि हमारा जॉइंट जो है वो फेल किस क्राइटेरिया से करेगा, कहाँ पे फेल करेगा। बेसिकली अलाउेबल स्ट्रेसेस दी हुई है हमें यहाँ पे। ठीक है, टेंसाइल स्ट्रेस ऑफ प्लेट दे रखी है, रिवेट की शियरिंग और बेयरिंग स्ट्रेस दे रखी है। इसके अलावा हमें बोला है कि एफिशिएंसी भी कैलकुलेट करिए। ठीक है, एफिशिएंसी भी हमें पूछी गई है बेसिकली। अब देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह का हमारा यहाँ पे जॉइंट है। ठीक है, लैप जॉइंट दिया हुआ है। इसको जब हम दूसरे व्यू में देखते हैं, जो कि फिगर हमें दी हुई है, गिवन है ये फिगर, तो यहाँ पे ये प्लेट ए और प्लेट बी हमें मतलब नाम दे दिया इनका जस्ट इस, इस, इसके अंदर, अदरवाइज सब कुछ सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसी छः एम एम की थिकनेस है इनकी, ट्रिपल रिवेटिंग है यहाँ पे, स्टैगर्ड रिवेटिंग है बेसिकली। थिकनेस जो है हमारी, विड्थ जो है बेसिकली इसकी वो दे रखी है 130 एम एम। सारी डायमेंशन एम एम में दे रखी है भाई, कोई भी सेंटीमीटर या किसी दूसरी डायमेंशन में नहीं है। सारी डायमेंशन सारा हमें यहाँ पे दे रखी है, डिस्टेंस दे रखे हैं, एज डिस्टेंसेस, एंड डिस्टेंसेस सब कुछ दे रखा है, पिच दे रखी है, गेज लेंथ सब कुछ दिया हुआ है हमें यहाँ पे। बस हमें क्या करना है, कैलकुलेशन करनी है बेसिकली यहाँ। अब कैलकुलेशन करने के लिए क्या कैलकुलेशन करनी है वो देखना है। हमें ये पूछा हुआ है, हमसे ये पूछा है कि भाई किस पैटर्न से ये फेल करेगा। ठीक है, in what way will the joint fail. अब जॉइंट फेल कैसे कर सकता है, या तो रिवेट फेल कर जाए या फिर प्लेट फेल कर जाए। ठीक है, इन दोनों में से कोई एक चीज फेल करेगी तो उसी हिसाब से हमारी जो जॉइंट है वो फेल कर जाएगी। अब रिवेट फेल कैसे करेगा, रिवेट वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, उसके हिसाब से चेक करेंगे कि रिवेट के अंदर इसकी स्ट्रेंथ कितनी थी। दूसरा हम यहाँ पे क्या चेक करेंगे कि आ, प्लेट की जब बात करते हैं तो प्लेट हम यहाँ पे चेक करेंगे कि प्लेट कैसे फेल करेगी, मतलब टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट वो हम जब कैलकुलेट करेंगे तो वो कैसे कैलकुलेशन होगी यहाँ पर।
मतलब अलग अलग सेक्शन पे फेल कर सकती है प्लेट हमारी, तो ये भी चेक करेंगे कि कौन से सेक्शन पे सबसे वीक है जहां पे फेल करेगी। हमें पैटर्न बताना है बेसिकली कि किस तरीके से फेल करेगी और कहाँ पे फेल करेगी, ये बताना है। सबसे पहला काम ये है। तो सबसे पहली चीज़ तो हमारी होती है कि जो डेटा दिया हुआ है पहले तो उसको लिख लो भाई, ठीक है। तो जो डेटा दिया हुआ है उसको लिख लेते हैं कि गिवन वैल्यूज क्या क्या हैं। इसके बाद फिर प्रोसीड करेंगे कि हमें निकालना क्या है, फिर उस रास्ते पे चलेंगे, ठीक है भाई। थिकनेस दे रखी है हमें यहाँ पे छः एम एम की, इसके अलावा फोर्टीन एम एम डायमीटर दिया हुआ है हमें कितना, फोर्टीन एम एम। अब डायमीटर आगे हमें ग्रॉस डायमीटर की जरूरत पड़ेगी क्योंकि रिवेट्स है, तो यहीं पे लिख लेते हैं। फाइव जी कितना हो जाएगा, फोर्टीन प्लस वन पॉइंट फाइव कितना हो गया ये, फिफ्टीन पॉइंट फाइव एम एम। तो बार बार अब हमें कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पे देखो और क्या दिया हुआ है, स्टैगर्ड रिवेटिंग लैप जॉइंट है हमारा, इन्वर्ट वेल द फेल, ये सारी चीजें दे रखी हैं और स्ट्रेस दे रखी है। मतलब एफ टी हमें कितनी दी हुई है, 150 मेगापास्कल। टेंसाइल स्ट्रेंथ दे रखी है और shear F S दे रखी है हमें 90 मेगापास्कल। और एफ बी बियरिंग में कितनी दे रखी है हमें, अलाउेबल बियरिंग स्ट्रेस 270, 270 मेगापास्कल, ये वैल्यू हमें बियरिंग में दे रखी है। इसके अलावा बाकी जो डायमेंशंस की जरूरत पड़ेगी वो हमें यहाँ पे दे रखी है। टोटल विड्थ भी दे रखी है हमें कितनी, 130 एम एम। बाकी गेज लेंथ पिच विच सब कुछ दे रखा है हमें, वो जब जरूरत पड़ेगी तो उस टाइम पे हम कैलकुलेट कर लेंगे यहाँ पे। क्लियर। तो अब बात करते हैं सबसे पहले पार्ट की। सबसे पहला पार्ट हमें क्या चाहिए कि किस तरीके से ये फेल करेगा, या तो रिवेट फेल करेंगे या प्लेट। सबसे पहले क्या करते हैं, रिवेट वैल्यू निकाल लेते हैं। उसके लिए पीएस और पीबी की जरूरत पड़ेगी हमें। तो सबसे पहले पीएस, ठीक है। शियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट कैसे लिखेंगे, N into pi by four into five G square into F S. Lap joint है तो शियरिंग प्लेन्स कितने होंगे यहाँ पे, एक ही शियरिंग प्लेन है तो ये तो कितना हो गया एक। फाइव जी हमें पता है, एफ एस भी हमें पता है, तो कैलकुलेट कर लेंगे। One into pi by four into five G, gross कितना हो गया हमारा 15.5 का स्क्वायर इंटू एफ एस कितनी दे रखी है हमें 90। देखो कितनी आती है ये, pi by four into fifteen point five का स्क्वायर इंटू नाइन्टी, डिवाइड बाय थाउजेंड भी कर लेते हैं, 16.98 kilo newton into ten raise to power minus three कर देना किलो न्यूटन के लिए, 16.98 किलो न्यूटन। 17 नहीं लिख सकते इसको भाई, हम ज़्यादा हम नहीं कर सकते, कम लिख सकते हैं। क्लियर? तो ये आ गई हमारी एक रिवेट की शियरिंग स्ट्रेंथ। और पी बी की जब मैं बात करता हूं तो बियरिंग स्ट्रेंथ कैसे कैलकुलेट करेंगे हम यहाँ पे, D G cross T into F B. Thickness minimum या कुछ लेने का कोई वो यहाँ पे एज सच कोई क्राइटेरिया नहीं यूज करना पड़ेगा, क्योंकि लैप जॉइंट है, दोनों सेम थिकनेस की है, तो छः एम एम का ही हम यहाँ पे यूज करेंगे। डी जी कितना था हमारा, 15.5 into six into F B. F B कितनी दे रखी है हमें यहाँ पे, 270 माइनस थ्री किलो न्यूटन के लिए कर देते हैं, तो ये आ जाएगी हमारी यहाँ पे 15.5 into six into two hundred seventy divide by thousand, तो ये आ गया पच्चीस पॉइंट ग्यारह, सिक्सटी, पच्चीस पॉइंट ग्यारह आ गया ये हमारा यहाँ पे। इसको लिख लेते हैं, एक सेकेंड, पच्चीस पॉइंट ग्यारह किलो न्यूटन, ये आ गया पी बी। तो बेसिकली रिवेट वैल्यू हमारी क्या होगी यहाँ से, दोनों में से मिनिमम रिवेट वैल्यू क्या होती है हमारी, पी एस और पी बी में से जो मिनिमम आती है। तो यहाँ पे मिनिमम क्या है हमारी, यहाँ पे मिनिमम वैल्यू 16.98 और 25.11 में से क्या है, 16.98। तो देयरफॉर आर वी किसके बराबर होगी, पी एस के 16.98 किलो न्यूटन। एक रिवेट की तो इतनी स्ट्रेंथ आ गई। तो जब मैं पूरे जॉइंट की बात करता हूं तो पूरे जॉइंट में रिवेट वैल्यू के बेसिस पे स्ट्रेंथ कितनी आएगी वो देख लेते हैं, कितने नंबर ऑफ रिवेट्स यूज किए गए हैं, दो, तीन, दो, तीन, दो और तीन पाँच, पाँच और दो सात, तो सेवन रिवेट्स हमारे यहाँ पे टोटल यूज किए गए हैं। एक रिवेट की इतनी है तो टोटल यूज कितने किए गए हैं, सेवन। तो सेवन रिवेट्स की जो स्ट्रेंथ आएगी वो कितनी आएगी, जितनी एक की है उसकी मल्टीप्लाइड बाय सेवन। तो therefore strength of joint based on rivet value equals to n into RV। N क्या है हमारे यहाँ पे, नंबर ऑफ रिवेट्स कितने हैं, सात इंटू सिक्सटीन पॉइंट नाइन एट, कितनी आ रही है ये देखो, sixteen point nine eight into seven, एक सौ अट्ठारह पॉइंट आठ छः।
एक सौ अट्ठारह पॉइंट आठ छः किलो न्यूटन ये आ गई हमारे यहाँ पे टोटल जो हमारी रिवेट्स की स्ट्रेंथ आएगी कि भाई रिवेट्स फेल करेंगे तो वो इतने स्ट्रेंथ पे फेल करेंगे। अब बात आती है हमारी प्लेट की। तो प्लेट में प्लेट ए और प्लेट बी जो यहाँ पे नाम दिया हुआ है हमारा यहाँ पे, वो जस्ट सिग्निफिकेंस के लिए कि ये प्लेट नीचे वाली प्लेट बी बोल दी, ऊपर वाली प्लेट ए बोल दी, दोनों में से किसी एक को लेके सॉल्व करेंगे, दूसरे का जस्ट सेम रहेगा हमारा क्राइटेरिया। तो कोई भी एक प्लेट ले लेते हैं जिसको हम यहाँ पे चेक करेंगे, ठीक है। Now for plate A, suppose plate A ले लेते हैं हम, ठीक है। तो प्लेट ए ले ली हमने सपोज। अब ए प्लेट के लिए क्या करेंगे हम यहाँ पे चेक करेंगे। सेक्शन वन वन की जब हम बात करते हैं, अब अलग अलग सेक्शन पे चेक करना पड़ेगा। एट वन वन, ठीक है, तो यहाँ पे भी फेल कर सकती है, मुझे नहीं पता ना कि कहाँ फेल करेगी। यहाँ पे कम स्ट्रेंथ है सबसे, यहाँ पे कम स्ट्रेंथ है, या फिर यहाँ पे सबसे कम स्ट्रेंथ है। तो कहाँ पे सबसे कम स्ट्रेंथ है वो मुझे अभी नहीं पता। बेसिकली अगर जस्ट हम जितना हमें पता है उस हिसाब से अगर सोचना चाहें तो सबसे वीक तो जनरली इसी पॉइंट पर होनी चाहिए ये, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले जो है हमारी मेन प्लेट जो है पूरा का पूरा लोड ले रही है, ठीक है। तो और यहाँ पे बेसिकली पूरा लोड ले रही है और यहाँ पे नंबर ऑफ रिवेट्स ट्रांसफर नहीं कर रही, या आप कह सकते हो कि दूसरी प्लेट का लोड जो है पूरा ट्रांसफर नहीं हुआ होगा किसी दूसरे प्लेट के ऊपर जिसके ऊपर इसको ट्रांसफर करना है। मतलब एक प्लेट ये थी और दूसरी ये थी, इसका जो लोड था इस दूसरी पे ट्रांसफर कर रही थी, मतलब ये जॉइंट था बेसिकली, सिंगल के लिए कर रहे थे ना, तो यहाँ पे फेल करेगी, यहाँ पे करेगी या यहाँ पे करेगी। तो वो कवर प्लेट्स अगर होती तो ये क्या करती है, अपना load main plate cover plates के थ्रू दूसरी प्लेट पे ट्रांसफर कर देती है। अब कवर प्लेट्स नहीं है तो ये क्या करेगी, खुद रिवेट्स के थ्रू इसके ऊपर ट्रांसफर करेगी। तो यहाँ पे कुछ लोड ट्रांसफर किया होगा, इधर कुछ और किया होगा, यहाँ तक पहुंचते पहुंचते सारा का सारा इसके ऊपर ट्रांसफर हो गया होगा। तो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी तो यह है कि यहाँ पे होते हैं फेल, बट हम चेक करेंगे यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ होल्स बढ़ गए, तो वो जिस पे भी आएगा हमें चेक करना पड़ेगा बेसिकली कि कौन सा सेक्शन हमारा यहाँ पे वीकेस्ट है। सपोज मैं वन वन पे चेक करता हूं, तो वन वन पे मेरी पीटी स्ट्रेंथ जो आएगी पीटी वन वन सपोज, तो ये कितनी आएगी, B minus N into phi G into T into F T, ये रहेगी मेरी वैल्यू, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो नंबर ऑफ रिवेट्स बी क्या कितनी है total 130 total width minus number of rivets कितने आ रहे हैं सेक्शन वन वन पे दो इंटू फिफ्टीन पॉइंट फाइव, into thickness कितनी है six into F T, F T की वैल्यू क्या दे रखी है अभी हमें 150, तो ये 150। तो यहाँ पे हमारी जो पी टी आ जाएगी, पी टी वन वन, वो देखते हैं कितनी आ रही है कि भाई वन वन सेक्शन पे इसकी स्ट्रेंथ कितनी है। ये आ जाएगी two into fifteen point five five minus करना है हमें माइनस एक सौ तीस में से, ठीक है, ninety nine into six into one hundred fifty divide by thousand अगर करते हैं तो eighty nine point one, eighty nine point one kilo newton. एक तो ये आ गई स्ट्रेंथ हमारी, ठीक है। तो 89.1 किलो न्यूटन। एक चीज तो हमें यहाँ से पता चल गई कि भाई रिवेट वैल्यू से तो ज्यादा ही है, मतलब इन्हीं में से कहीं पे फेल कर रही होगी। रिवेट्स तो स्ट्रॉन्ग है, उनसे पहले तो यहीं कहीं फेल करेगा, बाकी दो हो सकता है इससे भी कम हो। तो वहां पे चेक करते हैं पीटी टू टू पे चेक करते हैं सपोज, अब सेक्शन टू टू पे एट टू टू, तो टू टू सेक्शन जो है हमारा, जो ये सेक्शन है, इसकी जब बात करेंगे तो इसकी स्ट्रेंथ कैसे लिखेंगे हम यहाँ पे, B minus N into five G into T into F T, यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस ये इनकी रिवेट वैल्यू भी ऐड हो जाएगी इसके पहले जो जो सेक्शन प्रेजेंट है, मतलब ये दो रिवेट्स जो प्रेजेंट थे वो भी यहाँ पर स्ट्रेंथ देंगे, तो टू टाइम्स आर बी। तो यहाँ पे 130 माइनस नंबर ऑफ रिवेट्स कितने हैं इसमें, तीन है, three into fifteen point five into six into F T कितनी थी 150 plus two times R V. Rivet value हमने कितनी कैलकुलेट करी थी 16.98, तो ये वैल्यू देखो कितनी आ रही है, ठीक है। यहाँ पे इसको किलो न्यूटन में भी कन्वर्ट कर लेना यार, ठीक है, ये इतना पोर्शन जो है ये इसको किलो न्यूटन में, क्योंकि ये वाली जो वैल्यू हमने लिखी है रिवेट वैल्यू की वो किलो न्यूटन में है। तो ये करो, देखो कितना आ रहा है, 15.5 इंटू थ्री माइनस एक सौ तीस, मतलब एक सौ तीस में से माइनस किया into six into one fifty divide by thousand, seventy five point five plus two into sixteen point nine eight, one hundred nine point eleven.
109.11 किलो न्यूटन। तो मतलब यहाँ तो फेल करेगी नहीं ये, ठीक है, इससे कम तो पहले पे ही मेरे, मेरे को मिल गया। तो यहाँ पे अब एट थ्री थ्री, अब सेक्शन थ्री थ्री की बात करते हैं, P T three three, three three section पे जब हम बात करेंगे तो यहाँ पे क्या रहेगी भाई strength, B minus N into five G into T into F T, ये तो सेम रहेगा, plus two times rivet value यहाँ पे ऐड हो जाएगी और तीन रिवेट यहाँ पे आगे इनकी ऐड हो जाएगी, तो दो प्लस तीन पाँच, पाँच टाइम्स रिवेट वैल्यू हमारी यहाँ पे ऐड हो जाएगी भाई। तो बी 130 माइनस नंबर ऑफ रिवेट्स, इस सेक्शन पे कितने हैं नंबर ऑफ रिवेट्स, दो, तो two into fifteen point five into six into one fifty into ten raise to power minus three, ये हो गया total, plus five times rivet value, five times sixteen point nine eight. तो यहाँ से हमारी जो है tensile strength P T three three आ जाएगी। कितनी आएगी देखो, करो कैलकुलेट, 15.5 इंटू टू, ठीक है, minus one hundred thirty, ninety nine into six into one fifty divide by thousand, तो ये आ गया 89.1 plus five times rivet value sixteen point nine eight into five, one hundred seventy four. तो यह आ गई हमारी 174 किलो न्यूटन। तो अब देखो भाई, या तो रिवेट वैल्यू से फेल कर सकती थी या फिर प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ कम होती तो उससे फेल कर सकती थी। तो प्लेट्स के अंदर भी मिनिमम क्या थी हमारी, एक ये निकल के आई है, एक ये निकल के आई है और एक ये निकल के आई है वैल्यू। तो तीन सेक्शंस पर स्ट्रेंथ हमने देख ली, तीनों में से जो मिनिमम होगी प्लेट वहां फेल करेगी, तो मतलब तीनों में से मिनिमम क्या है 89.1, और रिवेट वैल्यू में भी मतलब इन चारों में से जो मिनिमम होगा बेसिकली कि रिवेट की जो स्ट्रेंथ है वो और इन तीनों सेक्शन की जो स्ट्रेंथ आई वो, इन चारों केसेस में से जो सबसे मिनिमम वैल्यू होगी प्लेट हमारी जॉइंट हमारा उसी जगह पर फेल करेगा, उसी क्राइटेरिया से फेल करेगा। तो 118.8 और 89, 109 और 174, इन सब में सबसे छोटी वैल्यू क्या है 89.1। हमारी प्लेट जो है जॉइंट जो वो फेल कहाँ करेगा, सेक्शन वन वन पे, यहाँ पे फेल करेगा भाई, ठीक है। ये क्वेश्चन बेसिकली इसलिए करवाया है यार क्योंकि हमें सेक्शंस का थोड़ा आइडिया मिल जाएगा, क्योंकि प्लेट्स कहाँ फेल कर रही हैं कहाँ नहीं फेल कर रही, वो थोड़ा डिजाइनिंग का क्राइटेरिया था, उसके सिमिलर क्वेश्चन ये था हमारा, इसलिए हमने यहाँ पे इस क्वेश्चन को डिस्कस किया है। तो एक बार ये नोट डाउन कर लो, फिर आगे प्रोसीड करते हैं कि हमारा क्राइटेरिया जो है कौन सा होगा फेलियर का। स्क्रीनशॉट लो इसका जल्दी से।
तो अब देखिए यहाँ पे लिखो, so joint will fail, joint will fail at the minimum, at a section having minimum value, at the section having minimum strength. Minimum strength किस किस में से? रिवेट स्ट्रेंथ में से। रिवेट स्ट्रेंथ कितनी थी हमारी? एक सौ अठारह पॉइंट आठ चार kilo newton. P T one one, P T one one कितनी है? Eighty nine point one kilo newton. Third और फोर्थ हमारे क्या क्या है? पी टी टू टू, तो टेंसाइल स्ट्रेंथ सेकंड पे कितनी है? एक सौ नौ पॉइंट एक एक किलो न्यूटन। और पी टी थ्री थ्री कितनी है हमारी? एक सौ चौहत्तर, one hundred seventy four kilo newton. ठीक है, तो बेसिकली इन चारों में से जो मिनिमम होगा वहीं पे हमारा सेक्शन फेल करेगा, मतलब यहाँ पे जॉइंट जो है फेल करेगा। ये हमारा फेलियर क्राइटेरिया होगा। Therefore joint will fail at, will fail by the failure of plate at section one one. ठीक है भाई, तो ये हमें पता चल गया एक पार्ट का आंसर। तो हमें यहाँ पे पता चल गया कि हमारी जो प्लेट है वो फेल करेगी, जॉइंट जो वो फेल करेगी प्लेट के फेल होने से सेक्शन वन वन पर। तो क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है एक पार्ट का। दूसरा पार्ट हमें बोला है कि उसने कि एफिशिएंसी भी निकाल के बता दो, तो एफिशिएंसी भी कैलकुलेट कर देते हैं। एफिशिएंसी के लिए क्या होगा? मिनिमम वैल्यू मतलब strength of joint upon strength of solid plate. तो स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट हमें पता चल गई ये है, स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट निकालनी है अब हमें। Now strength of solid plate, strength of solid plate. तो स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट कैसे निकलेगी? Width into thickness, B into T into इसकी स्ट्रेंथ। तो विड्थ कितनी है 130 इंटू थिकनेस कितनी है 6 इंटू एफ टी कितनी थी हमारी 150 into ten raise to power minus three kilo newton के लिए कर देते हैं। तो ये देखो कितनी आ रही है, इससे हमें स्ट्रेंथ पता चल जाएगी। 130 इंटू छः इंटू एक सौ पचास डिवाइड बाय थाउजेंड, एक सौ सत्रह, one hundred seventeen kilo newton. ये हमारी सिर्फ प्लेट की जो स्ट्रेंथ आई थी वो है। तो देयरफॉर एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी हमारी, strength of joint, strength of joint upon strength of solid plate into 100। तो ये कितनी आ गई हमारी 89.11 अपॉन 117 इंटू 100। तो ये देखो कितनी आ रही है, 89.11 डिवाइड बाय 117 इंटू 100, 76.16। ये आ गई हमारी 76.1 वन वन आई थी, वन सिक्स थी, one six point one six percentage. ये हमारी एफिशिएंसी कैलकुलेट हो गई। तो बेसिकली क्वेश्चन यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो चुका है। हमें पहले बोला था कि फेलियर बताइए कैसे होगा, वो हमने बता दिया कि हमारी प्लेट फेल होगी सेक्शन वन वन पर, और उसके बाद एफिशिएंसी कैलकुलेट कर दी। तो डिजाइनिंग से थोड़ा रिलेटेड था क्वेश्चन, इसलिए हमने ये डिस्कस किया था यहाँ पे। इसके बाद एक क्वेश्चन और डिस्कस कर लेते हैं जो कि हमारा एल एस एम से हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, एल एस एम से हमने नहीं देखा, एल एस एम से भी एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे, उसके बाद देखते हैं फिर welded joint. A single bolted double cover butt joint is used to connect two plates which are 8 mm thick. तो आपको एक डबल कवर बट जॉइंट दिया हुआ है भाई, जो कि दो प्लेट्स कनेक्ट कर रहा है, किसको, आ, कितनी थिकनेस है जिनकी, 8 mm की। ठीक है, तो एज्यूमिंग 16 mm डायमीटर बोल्ट्स, 16 mm का डायमीटर है हमारे बोल्ट्स का। क्या है यहाँ पे बोल्ट्स हैं, याद रखना, रिवेट्स नहीं दिए हमें इस बार, क्लियर। तो ये चीज याद रखना आप। तो bolts of grade 4.6 and cover plates, grade दिया हुआ है हमें बोल्ट्स का 4.6, क्लियर। तो ये चीज हम यहाँ पे देखते हैं। अब To be six M M thick, cover plates दे रखी है छह M M thick. Calculate the strength and efficiency of the joint. Strength और एफिशिएंसी निकालनी है बेसिकली हमें जॉइंट की। If four bolts are provided in the bolt line at a pitch of 45 mm as shown in figure, take the end distance of the fastener along bearing direction as 30 mm. तो बेसिकली सारी चीजें हमें यहाँ पे गिवन है, मेंशन है कि भाई एक डबल कवर बट जॉइंट है, उसके अंदर चार नंबर ऑफ बोल्ट्स यूज किए गए हैं, सिंगल रिवेट लाइन है हमारी, और पिच दे रखी है हमें, बाकी सारी एंड डिस्टेंस भी दे रखा है हमें, बहुत सारी चीजें यहाँ पे दी हुई हैं। तो और डायग्राम भी हमें यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। डायग्राम कैसा है, कुछ ऐसा दिखने को मिल रहा है, डबल कवर बट जॉइंट होगा ये। सारे डायमेंशन हमारी एम एम में है। एक सौ पचानवे हमारी यहाँ पे टोटल विड्थ जो है वो भी गिवन है। तो स्ट्रेंथ निकालनी है बेसिकली, तो स्ट्रेंथ निकालने के लिए हमें यहाँ पे एक और क्वेश्चन ये क्यों कर रहे हैं हम, क्योंकि एलएसएम से करना है हमें समझने के लिए। क्वेश्चन हमें एलएसएम से समझ में आ जाए, इसलिए हमने क्या किया, एक सिंपल क्वेश्चन लिया। सिंपल क्या है, इसमें सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे कि अगर मैं एलएसएम से करना चाहता हूं तो एलएसएम से क्या प्रोसीजर होगा। ठीक है, स्टेप्स हमने पहले समझ लिए थे, देख भी लिए थे स्टार्टिंग में कैसे निकालते हैं, बट अभी एक क्वेश्चन के थ्रू हम उसको और क्लियर कर लेंगे। तो ये जॉइंट अगर हम देखें, पहले तो हमें खैर क्या लिखना होता है, गिवन वैल्यूज लिख लेंगे भाई। अब उससे पहले क्या करते हैं, ये जॉइंट हमारा कैसा होगा, डबल कवर बट जॉइंट हमारा कैसे दिखेगा वो देख लेते हैं एक बार, ताकि आगे की जो पैरामीटर्स हमें निकालने होंगे, सिंगल सिंगल शियर है कैसा है, वो चीजें हमें निकालने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो देखो ये डबल कवर बट जॉइंट है, तो प्लेट्स हमारी कुछ ऐसे होंगी। ठीक है भाई, दो प्लेट्स हमें दे रखी हैं, कितनी दे रखी हैं ये, आठ एम एम की। ठीक है, एट एम एम इनकी थिकनेस दी हुई है। और सॉरी, ये तो हमने क्या बना दिया, ये तो लैप जॉइंट हो गया ना हमारा, क्या दिया हुआ है, बट जॉइंट दिया हुआ है, तो ये तो लैप जॉइंट हो गया हमारा, बट जॉइंट दिया हुआ भाई यहाँ पे। तो ये ध्यान रखना आप कि आपको जॉइंट कैसा दिया हुआ है। एक प्लेट ये हो गई हमारी और दूसरी हमारी इधर हो गई। ठीक है भाई, बट जॉइंट हमारा डबल कवर है तो हमारी कवर प्लेट्स दोनों साइड आएंगी। सबसे एफिशिएंट यही रहता है हमारा, क्योंकि इसेंट्रिसिटी वगैरह कुछ भी डेवलप नहीं होती ना इसमें। और इनकी थिकनेस और कितना दे रखा है हमें, सिंगल सिंगल बोल्ट लाइन है, तो वो भी दिखा देते हैं यहाँ पे।
कुछ ऐसा हमारा यहाँ पे देखने को मिलेगा हमें कनेक्शन हमारा। ठीक है भाई, अब थोड़ा समझने में हमें आगे क्वेश्चन को एनालाइज करने में आसानी हो जाएगी। इनकी थिकनेस हमें दे रखी है छः एम एम, ये छः छः एम एम की कवर प्लेट्स दे रखी हैं और ये दे रखी है हमें आठ एम एम। मेन प्लेट जो है वो आठ एम एम की है। बोल्ट का डायमीटर हमें दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, सिक्सटीन एम एम। ठीक है, वो सारा हम यहाँ पे आगे यूज़ कर लेंगे। अब पहले लिख लेते हैं कि गिवन क्या क्या वैल्यूज़ है जो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अभी। गिवन वैल्यूज सबसे पहले हमें क्या दिया हुआ है भाई यहाँ पे, two plates eight M M thick. Main plate की थिकनेस कितनी दे रखी है हमें, आठ एम एम। इसके अलावा क्या दे रखा है, सिक्सटीन एम एम डायमीटर दे रखा है, सोलह एम एम का डायमीटर दिया हुआ है अभी हमें। बोल्ट है तो अभी ग्रॉस निकालने की जरूरत नहीं है। ग्रेड दे रखा है हमें फोर पॉइंट सिक्स, ग्रेड कितना है four point six. Four point six grade का मतलब क्या होता है बेसिकली, इस ग्रेड का मतलब है कि हमारी एफ यू बी मतलब अल्टीमेट जो स्ट्रेंथ दे रखी है बोल्ट की, वो कितनी दे रखी है फोर हंड्रेड। ये फोर जो है ये अल्टीमेट स्ट्रेंथ डिनोट करता है। और यील्ड स्ट्रेंथ जो होगी बोल्ट की वो क्या होगी, सिक्सटी परसेंट ऑफ इस अल्टीमेट स्ट्रेंथ। ठीक है, सिक्सटी परसेंट ऑफ फोर हंड्रेड कितना हो जाएगा हमारा, छः चौक चौबीस, तो दो सौ चालीस मेगापास्कल। ये बोल्ट के लिए है भाई। ग्रेड का मतलब ये हो गया, ये वैल्यूज हमें समझ आ गई। इसके अलावा ये हो गया हमारा ग्रेड हो गया। कवर प्लेट्स हमारी टी कवर, कवर प्लेट्स की थिकनेस कितनी दे रखी है, छः एम एम। क्लियर, दो कवर प्लेट्स है जिनकी थिकनेस सिक्स एम एम है। कैलकुलेट स्ट्रेंथ और नंबर ऑफ बोल्ट्स हमें दे रखे हैं फोर, नंबर ऑफ बोल्ट्स हैं फोर। इसके अलावा पिच भी दे रखी है भाई हमें यहाँ पे, वेरी गुड। पिच है हमारी फोर्टी फाइव एम एम। जितना ज़्यादा डेटा दिया होगा उतनी ज़्यादा आसानी हो जाएगी मेरे लिए। Take the end distance, end distance भी दे रखा है, कितना दे रखा है, थर्टी एम एम, तीस एम एम हमें एंड डिस्टेंस दे रखा है। तो बेसिकली हमें जो मोटा मोटा जो और टोटल विड्थ भी हमने यहाँ से देखी कितनी है, कैपिटल भी एक सौ पचानवे एम एम। ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पे इतनी वैल्यूज हमें अभी तक समझ में आ रही हैं। क्लियर, इतनी वैल्यूज समझ में आ गई और हमें ये पता है कि स्ट्रेंथ निकालनी है और एफिशिएंसी निकालनी है। स्ट्रेंथ निकालने के लिए पी एस और पी बी जो रिवेट वैल्यू होगी वो और प्लेट की स्ट्रेंथ को कंपेयर कर दूंगा, दोनों इनमें से सबसे जो मिनिमम आएगी वही हमारी क्या हो जाएगी, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट हो जाएगी। क्लियर, तो अब टोटल विड्थ दे रखी है तो टोटल के हिसाब से ही कैलकुलेशन चलेगी हमारी, पर गेज लेंथ या कुछ ऐसा नहीं हम कैलकुलेट करेंगे, टोटल दे रखा है तो टोटल का ही एनालिसिस करेंगे हम यहाँ पे। अब देखिए सबसे पहले तो खैर हमें पीएस निकालनी है, पीएस और पीबी। अब उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो, या तो पहले रिवेट वैल्यू निकाल लो, मतलब एक सॉरी बोल्ट वैल्यू, एक बोल्ट के लिए आप क्या करो, पीएस और पीबी निकाल लो, वो एक बोल्ट की स्ट्रेंथ आ जाएगी, जितने टोटल यूज किए हुए हैं उतने से मल्टीप्लाई कर देना। जैसे चार बोल्ट हमने यूज किए हैं तो चार से मल्टीप्लाई कर देना। या फिर आप क्या करो, रिवेट बोल्ट वैल्यू निकालते टाइम ही आप बोल्ट वैल्यू ना निकाल के क्या करो, टोटल नंबर ऑफ बोल्ट्स की स्ट्रेंथ, शियरिंग स्ट्रेंथ और total bearing strength of bolts वो निकाल दो, एक ही बात है। मैं पहले क्या कर रहा हूँ, मैं बोल्ट वैल्यू निकाल दूंगा, उसके बाद उसको मल्टीप्लाई कर दूंगा नंबर ऑफ बोल्ट से, वो ज़्यादा ईजी लगता है मुझे। तो आप जो जो मर्जी फॉलो कर सकते हो वो आपकी मर्जी है, जो आपको ईजी लगता है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे पी एस कैलकुलेट करते हैं। पी एस कैसे कैलकुलेट किया जाएगा भाई, अब अब यहाँ पे हाँ एक चीज़ और आप मेंशन लिख कर देना, जो हमारा मेन मकसद था ये क्वेश्चन करने का बेसिकली, कि using LSM limit state method से हम ये क्वेश्चन करने वाले हैं। मेन मकसद यही था कि लिमिट स्टेट मेथड भी हमें समझ में आ जाए। तो बेसिकली सबसे पहले पी एस कैलकुलेट करेंगे। जब शियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट जब हम बात करते हैं, कैसे निकालते हैं, N into pi by four into diameter का स्क्वायर इंटू एफ एस, यही फॉर्मूला होता है हमारा। एन क्या होता है, नंबर ऑफ शियरिंग प्लेन्स। इसके लिए ही मैंने यहाँ पे डायग्राम बनवाया था कि एक शियरिंग प्लेन यहाँ हो गया और एक शियरिंग प्लेन यहाँ हो गया, डबल कवर है तो नंबर ऑफ शियरिंग प्लेन्स कितने हो गए, दो हो गए, तो इसकी वैल्यू हो गई टू। इसके अलावा फाई हमें दिया हुआ है, एफ एस की वैल्यू कैसे करते हैं वो देख लेते हैं। अब एफ एस कैसे कैलकुलेट करते हैं भैया, एफ एस की वैल्यू क्या होती है इसके अंदर, F U B upon one point two five under root of three, ये वैल्यू होती है हमारी। अगर एफ यू बी ग्रेड दिया हुआ है हमें तो वहां से हमें एफ यू बी पता चल जाएगा, अदरवाइज प्लेट का ही चार सौ दस यूज कर लेते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है तो क्या वैल्यू करेंगे यूज, जो दी हुई है four hundred upon one point two five under root three. तो ये देखो कितना आता है कैलकुलेट करके, चार सौ upon one point two five under root three, one eighty four point seven five, one eighty four point seven five newton per M M square. F S आ गया, पुट कर दो इसको, तो पी एस कितना आ गया, two into pi by four into diameter जो दिया हुआ है, बोल्ट है यहाँ पे, बोल्ट था इसलिए हम यहाँ पे अब ग्रॉस नहीं यूज कर रहे, जो दिया हुआ है डायमीटर वही यूज करेंगे। तो सिक्सटीन एम एम डायमीटर हमें दिया हुआ है, सिक्सटीन का square into one eighty four point seven five. तो ये देखो कितना आ रहा है भाई, Two into pi by four into sixteen square into one eighty four point seven five divide by thousand भी कर देना यार, seventy four point two nine, seventy four point two nine kilo newton. ये हमारे यहाँ से पी एस की वैल्यू आ गई। क्लियर। अब बारी, अब बारी किसकी आती है, पी बी की। ठीक है, ऐसे ही कैलकुलेट करते हैं। अब पी बी कैसे कैलकुलेट करते हैं भाई, डी इंटू टी, टी क्या होगा यहाँ पे, अब टी मिनिमम, थिकनेस जो है वो मिनिमम, इंटू में एफ बी बियरिंग स्ट्रेस। अब यहाँ पे डी तो हमें पता है कि डी कह दो या फिर इसको फाइव बोल दो, एक ही बात है, फाइव से डिनोट किया तो फाइव लिख देते हैं अभी। टी मिनिमम, थिकनेस मिनिमम क्या हम यूज करेंगे यहाँ पे, मिनिमम थिकनेस क्या होगी, या तो मेन प्लेट की या फिर सम ऑफ कवर प्लेट्स। तो टी मिनिमम कैसे निकालेंगे हम यहाँ पे, या तो टी मेन, टी मेन और sum of cover plates, T cover one plus T cover two, इन दोनों में से जो मिनिमम आएगा बेसिकली वही होगा। तो टी मेन कितनी है, मेन की थिकनेस आठ एम एम और सिक्स प्लस सिक्स बारह एम एम, दोनों में से मिनिमम क्या आएगा भाई, मिनिमम क्या होगा आठ एम एम, यही यूज करेंगे। तो therefore T minimum equals to eight M M, यहाँ पे यूज कर देंगे। तो ये भी पता चल गया अब हमें। अब बारी आती है एफ बी की, एफ बी कैलकुलेट करते हैं अब। तो नाउ एफ बी यहाँ लिख देते हैं। एफ बी कैसे कैलकुलेट किया जाता है भाई, फॉर्मूला होता है हमारा two point five K B into F U upon F U B upon one point two five. Formula हमारा ये होता है फिक्स, एल एस एम से जब करते हैं। के बी अब, अब आ रही आती है के बी की, एफ यू बी तो हमें दिया हुआ है, ग्रेड दे रखा है हमें, तो उसके हिसाब से हमारा एफ यू बी क्या हो जाएगा यहाँ पे चार सौ, वो हो गया। अब बारी किसकी आती है, के बी की, तो पहले के बी कैलकुलेट करो। देखो यार यही है, अगर आपको फॉर्मूला पता है तो उसके अंदर और वैल्यूज़ निकलती जाएंगी, आपको वैल्यूज़ पता चल जाएंगी कि अब कौन-कौन सी कैलकुलेट करनी है, कहाँ से प्रोसीड करना है। तो के बी कैसे निकालते हैं भाई, अब हम के बी निकालने का तरीका क्या होता है, चार कंडीशन होती है, या तो ई अपॉन थ्री डी, या फिर P upon three D minus zero point two five, या फिर F U B upon F U, या फिर वन। इन चारों में से जो मिनिमम आएगा वही हम यहाँ पर के बी के रूप में यूज करते हैं। अब सारी वैल्यूज दी हुई हैं हमें, सारी दी हुई हैं तो भाई के बी निकालो, तो करते हैं। तो नाउ सबसे पहले क्या देखते हैं, ई अपॉन थ्री डी, ये कितना आएगा, ई डिस्टेंस हमें एंड डिस्टेंस कितना दे रखा है 30, तो 30 अपॉन थ्री इंटू डी क्या है हमारा यहाँ पे डायामीटर, तो कितना डायामीटर दे रखा है हमें यहाँ पे 516, तो ये देखो कितना आ रहा है 30 divide by three into sixteen point six two five, zero point six two five, ये आ गई वैल्यू एक, एक वैल्यू हमें मिल चुकी है। दूसरी वैल्यू क्या है, P upon three D minus point two five, तो ये कितनी है, पिच कितनी दे रखी है हमें 45, तो 45 upon three into sixteen minus zero point two five, ये वैल्यू कितनी आती है देखो भाई, ये आएगी 45 upon three into sixteen minus point two five, point six eight seven, zero point six eight seven, एक वैल्यू ये आ गई हमारी यहाँ पे। तीसरी वैल्यू क्या है, F U B upon F U. F U B कितनी दे रखी है हमें यहाँ पे देखो 400 ग्रेड दिया हुआ है, तो 400 अपॉन 410, 410 होती है हमारी एफ यू, मतलब अगर ये नहीं दी होती तो 400 अपॉन 410, 0.975, 0.975, एक वैल्यू हमारी ये आ चुकी है। तो 1 2 3 और तीसरी क्या है हमारी एक, अ, चौथी सॉरी। तो इन चारों में से हमारी सबसे छोटी वैल्यू क्या है, सबसे कम मिनिमम वैल्यू ही यूज़ करेंगे ना। एक सबसे बड़ी हो गई, फिर ये हो गई, फिर ये, ये तो हमारी क्या होगी इंक्रीजिंग ऑर्डर में ये आ गई वैल्यूज, तो सबसे कम वैल्यू जो है के बी की वही यूज़ करी जाएगी। तो therefore K B equals to zero point six two five, ठीक है। ये आप यहाँ पे ऐसे दिख-, दिखा देना कि जो चौथी वैल्यू थी वो ये थी, इन चारों में से मिनिमम हमें सिलेक्ट करनी थी। तो ये हमारी के बी की वैल्यू आ गई। अब पुट कर देते हैं एफ बी की वैल्यू के अंदर, तो देयरफॉर एफ बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई, 2.5 इंटू के बी कितना है 0.625, into F U B कितना दिया हुआ है हमें, 400 अपॉन 1.25। तो ये देखो कितना आ रहा है, 2.5 into point six two five into four hundred divide by one point two five, पाँच सौ एग्जैक्ट आ रही है वैल्यू। ठीक है, 500 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ये आ गई हमारे यहाँ पे एफ बी। क्लियर भाई? अब बियरिंग स्ट्रेंथ निकाल लेते हैं, एफ बी की वैल्यू पता चल गई तो, तो पी बी क्या हो जाएगी हमारे यहाँ पे, पुट कर दो अब, therefore P B equals to five कितना दिया हुआ है हमें, 16 इंटू टी मिनिमम कितनी निकाली थी हमने यहाँ से, 8 एम एम इंटू हमारी जो एफ बी की वैल्यू आई है वो कितनी आई है, 500। इसको ten raise to power minus three से भी मल्टीप्लाई कर देते हैं किलो न्यूटन में करने के लिए। तो 500 इंटू सोलह इंटू आठ divide by thousand, sixty four kilo newton आ रही है। 64 किलो न्यूटन हमारी यहाँ से पी बी की वैल्यू आ चुकी है। क्लियर भाई? तो रिवेट या बोल्ट वैल्यू निकालने के लिए किसकी जरूरत थी हमें, पी एस और पी बी की, वो वैल्यू हम कैलकुलेट कर चुके हैं। पी एस हमारा कितना आया था, ये सपोज नंबर 1 था हमारा और ये क्या है नंबर 2। तो पी एस हमारा आया था 74.29, बोल्ट वैल्यू क्या होगी दोनों में से मिनिमम, और ये 64। तो therefore bolt value, bolt value equals to P S और पी बी में से जो मिनिमम होगा वही होगी। तो देयरफॉर बोल्ट वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, पी बी के बराबर 64 किलो न्यूटन। तो एक बोल्ट की तो स्ट्रेंथ आ गई यहाँ पे। अब हमें तो क्या चाहिए था, पूरे के पूरे जॉइंट की स्ट्रेंथ निकाल रहे हैं, तो पूरे जॉइंट पे कितने आ रहे हैं हमारे बोल्ट्स, 1 2 3 और 1 4, 4 बोल्ट्स हमने यूज किए हैं। तो देखो strength, therefore strength of joint based on bolt value, ठीक है, तो n इंटू बोल्ट वैल्यू यही हो जाएगी हमारी। तो n क्या है, number of rivets, number of bolts, तो 4 इंटू बोल्ट वैल्यू कितनी आई है, 64, तो ये कितनी हो जाएगी, 64 इंटू 4, 256, तो दो सौ छप्पन किलो न्यूटन हमारी यहाँ पे इसकी स्ट्रेंथ आ गई बोल्ट वैल्यू की टर्म्स में। ये चीज क्लियर। तो अब बात करते हैं हम प्लेट की, क्योंकि पूरे जॉइंट की स्ट्रेंथ तो प्लेट की भी आएगी, तभी देखेंगे ना कि इस बोल्ट वैल्यू में तो मिनिमम ये आ गई, अब इसमें और प्लेट में टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट, इन दोनों में जो मिनिमम होगा वही हमारे जॉइंट की स्ट्रेंथ कहलाएगी। ठीक है, ये तो बेस्ड ऑन बोल्ट वैल्यू था। तो तब तक एक बार इसको नोट डाउन करिए, स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे प्रोसीड करते हैं कि आगे टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट कैसे कैलकुलेट करेंगे हम। ले लिया भाई, चलो अब इसमें हमें बोल्ट वैल्यू की ज़रूरत नहीं है, 256 की ज़रूरत है। ये सब हम यूज़ कर चुके हैं। हमारी जो स्ट्रेंथ आई है वो कितनी आई है, 256। ठीक है, स्ट्रेंथ आ गई 256। Now strength of plate, तो अब प्लेट की देखते हैं भाई, पीटी। अब एलएसएम में क्या किया जाता है, दो तरीके से चेक करते हैं, या तो ए नेट या फिर ए जी, इन दो प्रोसेसेस के थ्रू करते हैं। या तो क्या होता है, A net into zero point nine F U upon one point two five, या फिर क्या होता है ए ग्रॉस जो कि हमारा यील्डिंग से फेल करता है F Y upon one point one. इन दोनों में से जो मिनिमम होगा बेसिकली उसको हम क्या करते हैं, सिलेक्ट करते हैं इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ के रूप में। तो पहले ए ग्रॉस और ए नेट निकाल लेते हैं, फिर मल्टीप्लाई कर देंगे इन वैल्यू से। एफ, एफ यू, अब ये देखो यहाँ पे एफ यू बी नहीं आएगी, यहाँ पे बोल्ट का यूज नहीं किया जाएगा यहाँ पे, क्योंकि वो बोल्ट के लिए यूज कर रहे थे हम अल्टीमेट स्ट्रेंथ, यहाँ पे प्लेट की ही यूज की जाएगी 410 जो होती है, और ये 250 जो हम प्लेट के लिए ही लेके चलेंगे वैल्यूज, तो वो कंफ्यूज मत होना भाई। तो अब ए नेट और ए जी कैलकुलेट करते हैं पहले, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा अब, आ, चलो खैर अभी आएगा तो तब देखते हैं। ए नेट जब हम कैलकुलेट करेंगे तो सपोज पहले ए नेट कैलकुलेट करते हैं, तो कैसे करेंगे, B minus N times of phi hole, hole का डायमीटर माइनस किया जाएगा इंटू टी, थिकनेस, ये थिकनेस किसकी आ जाएगी हमारी प्लेट की। ठीक है, तो अब यहां पे जब हम बात करेंगे फाई एच की, अब यहां पे तो हमें होल का डायमीटर माइनस करना है ना, कि प्लेट की स्ट्रेंथ निकाल रहे हैं तो प्लेट में से कितना मटेरियल काटा हुआ है हमने, उसकी स्ट्रेंथ जिससे कम हुई है, होल के बराबर का काटा है ना। अब बोल्ट या रिवेट से कोई लेना देना नहीं है हमारा, तो होल के लिए यहाँ पे क्या करेंगे, अब बोल्ट दिया हुआ है 16 एम एम का, तो नाउ बोल्ट फाइव एच कैसे निकालेंगे, होल का diameter five plus two M M, सोलह एम एम का है ना, तो दो एम, दो एम एम ऐड किया जाएगा इसके अंदर, तो sixteen M M plus two M M, eighteen M M. ये याद होनी चाहिए भी टेबल आप लोगों को, कितना या हमें ऐड करना है कितना नहीं करना। होल का डायमीटर हमें पता चल गया, ठीक है। बारह से चौदह तक, चौदह तक हम कितना करते हैं एक, और सोलह से चौबीस तक कितना करते हैं जनरली दो एम एम, उससे ऊपर के लिए तीन एम एम ऐड करते हैं। तो याद रखना बोल्ट के लिए ये रिवेट नहीं है यहाँ पे जो वन पॉइंट फाइव ऐड कर दोगे। अब यहाँ पे फाइव एच आ गया हमारा, तो ए नेट निकालते हैं। Therefore A net total width कितनी है हमारी एक सौ पचानवे माइनस नंबर ऑफ बोल्ट्स कितने हैं चार इंटू फाइव, ठीक है, इंटू थिकनेस एट, कितना आ रहा है ये देखो अठारह इंटू चार माइनस एक सौ पचानवे, एक सौ पचानवे से घटा दिया इंटू में एट, ये आ गया nine eighty four, nine eighty four M M square area आ गया भैया बेसिकली। और ए ग्रॉस जब निकालेंगे तो वो कितना हो जाएगा बी क्रॉस टी, विड्थ कितनी है वन नाइन्टी फाइव इंटू थिकनेस है आठ, तो ये देखो कितना आ रहा है one ninety five into eight, पंद्रह सौ साठ, पंद्रह सौ साठ एम एम स्क्वायर। क्लियर। तो दोनों वैल्यूज हमें पता चल गई। देखो होल्स का माइनस करने के बाद घट गया तो इतने स्ट्रेंथ देगी हमें, तो स्ट्रेंथ ऑटोमेटिकली घटी जाती है भाई, मटेरियल ही कम हो गया जब। अब निकालते हैं इन दोनों को, तो देयरफॉर पहले A net, A net into zero point nine F U upon one point two five, ये कितनी वैल्यू आएगी। ए नेट हमने कितना कैलकुलेट किया nine eighty four into zero point nine into चार सौ दस डिवाइड बाय वन पॉइंट टू फाइव, ये देखो कितनी आ रही है nine eighty four into point nine into चार सौ दस divide by one point two five, divide by thousand भी कर देना यार, टू नाइन्टी पॉइंट फोर सेवन, ठीक है। तो two ninety point four seven M M, newton पर M M, kilo newton sorry, point four seven kilo newton, ये हमारे यहाँ पे क्या आ गई पी टी। एक क्राइटेरिया से हमारा net criteria, net failure section से ये आ गई। दूसरी किससे करनी है हमें, ग्रॉस एरिया से। तो ग्रॉस एरिया से जब हम निकालते हैं तो वहां से कितनी आ जाएगी, देखो ये याद रखना 256 थी हमारी, लिख लेते हैं यहाँ पे ताकि बाद में हमें याद रहे। 256 किलो न्यूटन थी, क्योंकि कंपेयर तो उसके साथ ही करना है ना इन, इन वैल्यूज़ को। तो now A gross into F Y upon 1.1, ये क्या आएगा? ग्रॉस एरिया हमने कितना कैलकुलेट किया था? 1560, तो 1560 इंटू यील्ड स्ट्रेंथ कितनी होती है इसकी? 250 अपॉन 1.1, ठीक है। अब इसके अंदर यहाँ पे 1560, 1560 इंटू 250 डिवाइड बाय 1.1, इसको डिवाइड बाय 1000 भी कर देना यार, 354.54, 354.54 किलो न्यूटन, ये आ गई हमारी यहाँ से पी टी। दूसरे क्राइटेरिया से ये आ गई हमारी वैल्यू, ठीक है। दोनों में से जो कम होगी वही हम यहाँ पे क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। दोनों में से कम कौन सी है? 290। तो यही हमारी क्या हो जाएगी, प्लेट की स्ट्रेंथ हो जाएगी। जनरली मैंने बताया हुआ है कि नेट एरिया क्रॉस सेक्शन से ही हमारा जो आता है वो यही मिनिमम आता है जनरली। ग्रॉस एरिया से थोड़ी स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, बट फिर भी हमें कंपेयर करना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि क्राइटेरिया हमारा यही बोलता है। तो देयरफॉर पीटी क्या हो जाएगी हमारी, 290.47 किलो न्यूटन मिनिमम जो है हमारी, बेसिकली मिनिमम पीटी जो है हमारी ये हो गई। तो अब स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट क्या हो जाएगी, now strength of joint, strength of joint ये क्या हो जाएगी, इस पीटी में से और जो हमारी रिवेट की स्ट्रेंथ हमने कैलकुलेट करी थी उनमें से जो मिनिमम वैल्यू आएगी, उनमें से जो मिनिमम आएगी वो क्या हो जाएगी, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट। तो 290 ये थी और 256 हमने उसकी कैलकुलेट करी थी, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट कितनी आ जाएगी, 256 किलो न्यूटन, ठीक है। तो ये हमें स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट तो पता चल गई भाई यहाँ पे। अब बारी आती है एफिशिएंसी की। एफिशिएंसी कैसे कैलकुलेट करेंगे अब, strength of joint divide by strength of solid plate. तो दोनों बेसिकली हम यहाँ पे कैलकुलेट कर चुके हैं। सॉलिड प्लेट की भी क्या होगी, ग्रॉस एरिया से होती है, तो ये हमने सॉलिड प्लेट की भी स्ट्रेंथ यहाँ पे कैलकुलेट करी हुई है। तो फिर भी करते हैं यहाँ पे, therefore efficiency equals to strength of joint Strength of joint upon strength of solid plate into hundred. तो स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट हमने कितनी की हुई है, 256 upon strength of solid plate कितनी आ रही है हमारी, 354.54 इंटू हंड्रेड। ये देखो कितनी आ रही है अब एफिशिएंसी कितनी आती है इसकी, 256 डिवाइड बाय 354.54 into hundred, seventy two point two percentage, seventy two point two percentage ये हमारे यहाँ पे एफिशिएंसी आ गई भाई। तो स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट बतानी थी वो भी बता दी, एफिशिएंसी बतानी थी वो भी बता दी। तो एलएसएम से भी कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है। तो एलएसएम से कैसे किया जाएगा क्वेश्चन वो भी हमें पता चल गया कि किस तरह से प्रोसीजर फॉलो करना है अगर मुझे कोई भी चीज़ नहीं दी हुई या एलएसएम से पूछा हुआ है कभी क्वेश्चन, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ तक अभी तक हमने बोल्ट के जो है काफ़ी क्वेश्चंस जो है वो कर लिए हैं, एफिशिएंसी और स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट पे बेस्ड जो क्वेश्चंस है, इस टाइप के जो दूसरे क्वेश्चंस हैं। अभी हम नेक्स्ट जो टाइप करते हैं वो करेंगे इसेंट्रिसिटी के ऊपर बेस्ड, कि इसेंट्रिसिटी पे बेस्ड क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं बोल्ट्स के लिए, ठीक है। तो प्रैक्टिस काफ़ी हो जाएगी यार आप लोगों की, बट आपको भी करनी पड़ेगी तभी फ़ायदा होगा, मेरे करने से नहीं होगा अकेले के, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए। Thank you.